वेलकम फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको एलएलबी प्रथम सेमेस्टर का क्वेश्चन पेपर बताऊंगा जो सन 2019 में पूछा गया था। दोस्तों, सन 2020 में पेपर नहीं हुआ, कोरोना की वजह से लॉकडाउन लग गया था, लेकिन अब सन 2021 में दिसंबर माह के अंतिम सप्ताह तक एग्जाम चालू हो जाएगा। दोस्तों, आज का पेपर है Constitution Law यानी कि भारतीय संविधान का पेपर है। दोस्तों, अब हम जानते हैं हमारे एग्जाम में कितने नंबर का पेपर आता है। दोस्तों दोस्तों एग्जाम में 60 नंबर का पेपर पूछा जाता है, जिसमें से आपको जिसमें 10 क्वेश्चन आपको दिए जाते हैं और उन 10 क्वेश्चन में से आपको 5 क्वेश्चन करने होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन दोस्तों 12 नंबर का होता है। आइए दोस्तों, हम जानते हैं अब कि हमारे एग्जाम में पहला क्वेश्चन कौन सा पूछा गया था। पहला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, एक संघीय संविधान की प्रमुख विशेषताएं क्या है? क्या आप इस मत से सहमत है कि भारतीय संविधान अर्धसंघात्मक संविधान है? तर्क सहित उत्तर की पुष्टि कीजिए। दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था, विधि के समक्ष समता एवं विधि के समान संरक्षण को समझाइए। इसका आर्टिकल दोस्तों, इसमें आर्टिकल पूछा गया था विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण। आर्टिकल 14 से ये प्रश्न पूछा गया था। इसमें आपको उत्तर में आर्टिकल 14 को लिखना था। दोस्तों, विधि के समक्ष समता को इंग्लैंड से लिया गया है और विधियों के समान संरक्षण को अमेरिका से लिया गया है। दोस्तों, तीसरा क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय संविधान की प्रस्तावना का क्या महत्व है? संविधान की प्रस्तावना में निहित उद्देश्यों को समझाइए। क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है? समझाइए। दोस्तों, इसमें क्वेश्चन नंबर 3 में हमें भारतीय संविधान की प्रस्तावना या उद्देशिका को लिखना था। इसमें लिखना था, हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न गणराज्य बनाने के लिए, ये आपको पूरी लिखनी थी। दोस्तों, इसमें दो केस बहुत ही महत्वपूर्ण पूछे जाते हैं और आपको इसमें लिखने थे, केस भी आपको लिखना पड़ेंगे। दोस्तों, पहला केस था बेरूवादी संघवाद ए I R 1960 का, 1960 का केस था।
इस बाद में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। सर्वोच्च यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि प्रस्तावना है जो संविधान का भाग नहीं है, अतः प्रस्तावना में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं किया जा सकता। जब संविधान का भाग ही नहीं है तो परिवर्तन कैसे किया जा सकता है प्रस्तावना में। लेकिन एक दूसरा केस आता है 1973 में, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, 1973 का केस है दोस्तों, जिसमें सर्वोच्च न्यायालय ने अपने इस बयान को पलट दिया और कहा इस केस में कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, अतः इसमें परिवर्तन किया जा सकता है, लेकिन इस परिवर्तन द्वारा मूल ढांचे को नहीं बदला जा सकता है दोस्तों। अब हम जानते हैं क्वेश्चन नंबर चौथा, जो एग्जाम में पिछली बार से पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर चार कहता है, किसी राज्य किसी नागरिक के विरुद्ध केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से किसी आधार पर कोई भेद नहीं करेगा, विवेचना कीजिए। लिखना था दोस्तों। अब हम जानते हैं क्वेश्चन नंबर पांच। क्वेश्चन नंबर पांच कहता है, भारत में भाषण अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता अनियंत्रित नहीं है। निर्णीत वादों के संदर्भ में इस अधिकार को प्रतिबंधित करने के अधिकारों और सीमाओं का उल्लेख कीजिए। इसमें दोस्तों आपको आर्टिकल 19 लिखना था। दोस्तों आर्टिकल 19 कहता है, आर्टिकल 19 कहता है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के बारे में बताता है। आर्टिकल 19 में दोस्तों पांच प्रकार की स्वतंत्रता के बारे में बताया गया है आज वर्तमान में, लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन 1978 द्वारा आर्टिकल 19 एफ को हटा दिया गया है हमारे 19 आर्टिकल से, जिसमें आर्टिकल 19 एफ था संपत्ति का अधिकार। आज वर्तमान में संपत्ति के अधिकार को आर्टिकल 300 ए में कानूनी अधिकार के रूप में मान्यता दी गई है दोस्तों। आर्टिकल 19 ए इस आंसर, इस क्वेश्चन के आंसर में आपको लिखना था आर्टिकल 19 ए, 19 बी, 19 सी, 19 डी, 19 ई और 19 जी। दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया था क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः कहता है, विधि द्वारा, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के सिवाय कोई भी व्यक्ति अपने प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता से वंचित नहीं किया जाएगा, विवेचना कीजिए।
दोस्तों, इसके आर्टिकल है 21। आपको आर्टिकल 21 इसके उत्तर में लिखना था कि प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण के बारे में आर्टिकल 21 बात करता है। अब क्वेश्चन नंबर सात जो हमारे एग्जाम में पूछा गया था, क्वेश्चन नंबर सात कहता है दोस्तों, निवारक निरोध विधियों से आप क्या समझते हैं? निवारक निरोध विधियों के विरुद्ध संविधान में क्या संरक्षण प्रदान किए गए हैं, विवेचना कीजिए। दोस्तों, इसके उत्तर में आपको आर्टिकल 22 लिखना था, जो निवारक निरोध नियम के बारे में बताता है। निवारक निरोध नियम क्या है? दोस्तों, अगला क्वेश्चन हमारे एग्जाम में पूछा गया था क्वेश्चन नंबर आठ। क्वेश्चन नंबर आठ कह, आठ कहता है, भारत के संविधान में धार्मिक स्वतंत्रता के क्षेत्र एवं सीमा की विवेचना कीजिए। क्या धर्म निरपेक्षता भारतीय संविधान का आधारभूत ढांचा है? तो समझाइए। इसमें दोस्तों आपको आर्टिकल 26 पूछा गया था, जो कहता है धार्मिक कार्यों के प्रबंध, प्रबंध की स्वतंत्रता। दोस्तों, अब हम जानते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, जो पिछली वर्ष के पेपर में पूछा गया था, राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की व्याख्या कीजिए एवं नीति निर्देशक तत्वों एवं मौलिक अधिकार में अंतर कीजिए, यानी कि डीपीएसपी और मौलिक अधिकार में अंतर लिखना थे। दोस्तों, आर्टिकल 36 से आर्टिकल इक्यावन तक डीपीएसपी यानी कि मौलिक डीपीएसपी यानी कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों के बारे में बताया गया है और मौलिक अधिकार और नीति निर्देशक तत्वों में आपको अंतर भी लिखने थे इस प्रश्न के उत्तर में। दोस्तों, अब हम जानते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस। क्वेश्चन नंबर दस कहता है दोस्तों, संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। पहला पूछा गया था दोस्तों, मूल कर्तव्य आर्टिकल इक्यावन ए में, इक्यावन ए में जो मूल कर्तव्य बताए गए हैं उसके बारे में आपको लिखने, वह मूल कर्तव्य दोस्तों आपको लिखने थे। और दूसरा है समाज के कमजोर वर्गों को न्याय, इस पर टिप्पणी लिखनी थी दोस्तों। दोस्तों, अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें, जिससे आने वाले बच्चों का एग्जाम है दिसंबर माह में, उन्हें इस वीडियो के माध्यम से हेल्प मिल सके दोस्तों, वे अपने एग्जाम की तैयारी और अच्छे से कर सके। इसलिए दोस्तों आप मेरा ये वीडियो अधिक से अधिक बच्चों तक पहुंचाइए। दोस्तों, आपने अभी तक अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने वाले, आने वाला मेरा अगला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। दोस्तों धन्यवाद।